भारतीय संविधान के रचयिता डॉक्टर bhimrao ambedkar की जयंती पूरे देश में सात दिसंबर को मनाई गई। इस दौरान पूरे देश में कार्यक्रम आयोजित हुए। लोगों ने अम्बेडकर के योगदान को याद कर उन्हें नमन किया। लेकिन यूपी के बदायूं जिले के राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज में कुछ ऐसा हुआ जिस पर अब खूब बवाल मचा है। बवाल है एक छात्र द्वारा दिए गए भाषण को लेकर, जिसने bhimrao ambedkar की तारीफ करते हुए हिंदू धर्म के धार्मिक ग्रंथ रामायण और गीता पर ऐसा बयान दिया कि सामने बैठे उसके साथी छात्र भी भड़क गए। और जब इस भाषण का वीडियो सामने आया तो मामला तूल पकड़ने लगा।
न राम ने कुछ किया है, न श्री कृष्ण ने कुछ किया है, न राम ने कुछ किया है, न श्री कृष्ण ने कुछ किया है। हमको ने जो कुछ भी दिया है बाबा साहब आपके संविधान ने दिया है।
दरअसल सोशल मीडिया पर viral video Sahaswan polytechnic college के एक छात्र का है, जो शिक्षकों की मौजूदगी में भाषण दे रहा है। इसी दौरान उसने गीता और रामायण का जिक्र करते हुए कहा कि ये देश किसी रामायण किसी गीता से नहीं चलता, ये देश मेरे बाबा साहेब के बनाए संविधान से चलता है।
ये देश किसी रामायण किसी गीता से नहीं चलता, ये देश किसी रामायण किसी गीता से नहीं चलता, ये देश मेरे बाबा साहेब अम्बेडकर के बनाए हुए संविधान से चलता है।
संविधान के लिए बोलना तो ठीक था, लेकिन हद तो तब हो गई जब छात्र ने भाषण धार्मिक ग्रंथों के विरोध में दिए। तब शिक्षक व अन्य छात्र मूक दर्शक बने रहे। शिक्षकों ने आपत्तिजनक भाषण पर कोई आपत्ति जाहिर नहीं की और न ही आरोपी छात्र का भाषण रोका। इतना ही नहीं, छात्र ने कहा कि न राम ने कुछ किया और न ही श्री कृष्ण ने कुछ किया, देश के लिए कुछ किया है तो बाबा साहब के संविधान ने किया है।
न राम ने कुछ किया है, न श्री कृष्ण ने कुछ किया है, न राम ने कुछ किया है, न श्री कृष्ण ने कुछ किया है। हमको ने जो कुछ भी दिया है बाबा साहेब आपके संविधान ने दिया है।
वहीं जब मामले ने तूल पकड़ा तो पुलिस की भी एंट्री हुई। पुलिस का कहना है कि छात्र ने लिखित में माफी मांग ली है, सभी संतुष्ट हैं, कोई तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। वहीं छात्र ने माफी तो मांग ली, लेकिन सोशल मीडिया पर लगातार ये वीडियो वायरल हो रहा है और लोग छात्र पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। nbt ऑनलाइन की रिपोर्ट।
जय भीम से बड़ा कोई सम्मान नहीं है, जो भीम का नहीं है वो इंसान नहीं है। यूं तो पूजते हैं लोग पत्थरों को, मगर मेरे बाबा साहेब से बड़ा कोई भगवान नहीं है।